जब भी किसी को चोट लग जाती है या घाव हो जाता है तो उसे सुखाने के लिए डॉक्टर कुछ दवाइयाँ चलाते हैं। आज के वीडियो में हम लोग उन्हीं दवाओं के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, दवाओं के बारे में जानने से पहले हम लोग पहले घाव के बारे में जान लेते हैं। घाव दो टाइप के होते हैं, एक एक्यूट Wound होता है, एक क्रोनिक Wound होता है। देखिए दोस्तों, वो एक्यूट Wound की बात करें तो यह जैसे नया घाव या नया चोट होता है, जैसे कि कभी किसी को ट्रॉमा चोट, ट्रॉमा हो गया, जैसे चोट लगी है किसी को, कभी कभी होता है बाइक से गिर गया तो वो जो है नए घाव में आ जाता है, एक्यूट Wound में आता है। बाइट जो ऐसे कोई कोई चीज़ जो है उसको काट लेता है तो वहाँ पर घाव हो जाता है, या किसी से कट जाता है जो है, तो ये भी एक एक्यूट नया घाव हो जाता है। और दोस्तों जैसे कि बर्न हो गया, जल जाना, कहीं से आप जो है किसी चीज़ से जल गए हैं तो ये भी एक नया घाव हो जाता है। और दोस्तों सर्जिकल ट्रॉमा, जैसे मान लीजिए सर्जरी हो गया किसी चीज़ का, सपोज जैसे कोई दांत डेंटल के डॉक्टर के पास गया दांत निकलवाने के लिए और दांत जो है उसका डॉक्टर ने निकाल दिया है। दांत निकालना भी एक छोटी सर्जरी हो जाती है और एक नया घाव होने के कारण जो है डॉक्टर इसमें भी कुछ जो है दवाइयाँ एंटीबायोटिक चलाते हैं। क्रोनिक Wound जो छः हफ्ते या उससे ज़्यादा पुराने घाव होते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के न्यूरोपैथिक Wound, यानी जो हाथ पैरों की नसों में खराबी के कारण जो घाव हो जाते हैं उसे जो है क्रोनिक Wound के अंदर रखा जाता है। डायबिटिक फुट यानी जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनमें अगर पैरों में जो है घाव हो जाता है तो वो भी क्रोनिक Wound के अंदर आता है। इसके अलावा प्रेशर सोर, यानी हमारे शरीर पर किसी हिस्से में जो है लगातार प्रेशर पड़ता है, जैसे कि कोई व्यक्ति बेड पे पेशेंट लेटा हुआ है और उस लगातार वहाँ प्रेशर पड़ता है, वह धीरे धीरे वहाँ पे घाव हो जाता है, यह भी जो है क्रोनिक Wound के अंदर आता है। अब हम इसके इलाज या मैनेजमेंट की बात कर लेते हैं। अगर एक्यूट Wound है, नया घाव है, तो ऐसे में जो है नॉर्मल ड्रेसिंग कर दिया जाता है और साथ में कुछ पेन किलर दे दिया जाता है, जैसे जीरो डाल पी, जीरो डाल एस पी या और भी कुछ अलग टाइप के painkiller होते हैं जो डॉक्टर सौ विवेक से पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से देते हैं। और इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए कुछ एंटीबायोटिक टैबलेट चलाई जाती है। डॉक्टर के द्वारा कोई दांत निकलवा लिया है अपना, तो उसमें जो है एंटीबायोटिक में से मोक्सीकाइंड छः सौ पच्चीस या फिर नोवा मोक्सी छः सौ पच्चीस कह सकते हैं, साल्ट का एमोक्सिसिलिन क्लिनिक one twenty five M के साथ में और भी बहुत सारी दवाइयाँ होती हैं एंटीबायोटिक में, लेकिन ये भी चलाई जाती हैं दवाइयाँ। क्रोनिक Wound में क्या करना पड़ता है, कॉज ट्रीट, यानी जो कारण होता है घाव का, किस कारण से वो घाव होगा, पहले उसको जो है ट्रीट करना पड़ेगा। जैसे किसी पेशेंट को डायबिटिक है और डायबिटीज़ के कारण उसको जो है घाव होगा, उसका घाव नहीं सही हो रहा है, तो पहले जो है आप घाव नहीं सही कर सकते हैं, पहले डायबिटीज़ को ठीक करना पड़ेगा, डायबिटीज़ को कंट्रोल करना पड़ेगा, तब उसके बाद जो है घाव को ठीक किया जा सकता है। कई बार Wound को केयर भी करना पड़ता है और सर्जरी की भी जरूरत पड़ सकती है। यदि घाव मामूली सा होता है तो उसमें टैबलेट की जरूरत नहीं पड़ती है, कोई ऑइंटमेंट या फिर क्रीम लगा सकते हैं। पर बड़े घाव को इन्फेक्शन से बचाने के लिए एंटीबायोटिक की जरूरत पड़ती है। वो कौन कौन से एंटीबायोटिक है दोस्तों, आइए जान लेते हैं। और यह वीडियो केवल आपके नॉलेज के लिए है, इनमें से किसी भी medicine का उपयोग आपको खुद से नहीं करना है, क्योंकि जो इसका डोज होता है वह पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर ही निर्धारित करते हैं। यहाँ पे कुछ antibiotic medicine की बात कर लेते हैं, जैसे सेफ्रोक्सिन, पोटेशियम क्लोरिक एसिड। इस साल्ट कंपोजिशन में बहुत सारी पॉपुलर medicine जो अलग अलग कंपनियों के अलग अलग ब्रांड नेम से आती हैं, सबकी एमआरपी अलग अलग हो सकती है, किसी की ज़्यादा या किसी की कम हो सकती है, लेकिन रिस्पॉन्स की बात करें तो सबका रिस्पॉन्स अच्छा होता है। और antibiotic medicine के बारे में जान लेते हैं, नोवामोक्स सीवी छः सौ पच्चीस, मोक्सीकाइंड सीवी छः सौ पच्चीस, जिसमें जो है salt composition amoxicillin potassium chloric acid होता है। इस साल्ट कंपोजिशन में अलग अलग बहुत सारी पॉपुलर medicine जो है अलग अलग ब्रांड नेम से आती हैं, जिसका भी सबका रिस्पांस बहुत अच्छा होता है। जीरो डाल पी, जीरो डाल एस पी की बात कर लें दोस्तों, यह एक दर्द की दवा है और जीरो डाल एस पी दर्द और सूजन दोनों में काम करती है। कभी चोट के कारण या घाव के कारण दर्द होता है या सूजन आ जाती है तो ऐसे में जीरो डाल पी, जीरो डाल एस पी या और भी बहुत सारी painkiller medicine और सूजन की दवाइयाँ होती हैं। और antibiotic medicine की बात करें तो सिफोडॉक्सिम जो कि गुडसेफ या फिर और अदर पॉपुलर ब्रांड नेम से आती हैं, और सेफेक्सिम भी Wound के लिए बहुत अच्छी एंटीबायोटिक होती है। अगर जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।